Hello friends, welcome to my channel crack civil services. Friends, हम यहाँ पर modern Indian History को कंप्लीट कर रहे थे और जैसा कि मैंने आप लोगों से प्रॉमिस किया है कि मैं आप लोगों की modern Indian History ज़रूर पूरी कराऊंगी। आज हम लेसन नंबर 16 कवर करेंगे। इससे पहले मैंने ऑलरेडी आप लोगों को 15 लेसन्स प्रोवाइड करा दिए हैं। अगर आप लोगों ने उन लेसन्स को नहीं देखा है तो प्लीज़ देख लीजिएगा। वो लेसन्स आप लोगों की modern Indian History की नॉलेज को एनरिच करेंगे, आप लोगों के कॉन्सेप्ट्स क्लियर कर देंगे। आप लोग सभी एग्जामिनेशंस में, चाहे वो UPSC हो, स्टेट लेवल PCS examinations हो या फिर कोई और एग्जामिनेशन जहां पर जीके जीएस पूछी जाती है, ईजीली क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, ये मेरे बारे में इंफॉर्मेशन है, एक बार आप लोग देख लीजिएगा। सबसे पहले हम Swami Vivekananda जी के बारे में जानते हैं। इनका बहुत ही बड़ा कंट्रीब्यूशन रहा है इंडियन सोसाइटी को रिफॉर्म करने में, इसलिए इनसे काफ़ी सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं और UPPSC मेंस में भी लास्ट टाइम क्वेश्चन पूछा गया था। Swami Vivekananda जी के गुरु का नाम था Ramakrishna Paramahansa ji. Ramakrishna Paramahansa was a great Hindu saint. वो बहुत ही बड़े हिंदू संत थे and believed in traditional Hindu based, और वो हिंदू ट्रेडिशंस में बिलीव किया करते थे, जैसे कि रिनंशिएशन, मॉडिफिकेशन एंड एडुकेशन। वो चाहते थे कि जो हमारे ट्रेडिशंस हैं हम उन पर फोकस करें और अपने आप ज्ञान को अर्जित करें। इन रियलाइजिंग गॉड विद इन, हम अपने अंदर भगवान को रियलाइज कर सकते हैं, लेकिन हमारे पास क्या होनी चाहिए, नॉलेज होनी चाहिए। लाइक his गुरु, अपने गुरु की तरह ही Swami Vivekananda भी यही मानते थे, essential oneness of all religions, सभी धर्म है वो एक है, उनका असेंस एक है, वो लोगों को राइट पाथ शो करते हैं। तो सभी धर्मों की एकता पर इन्होंने जोर दिया था। He reiterated the Indians of their neglect of knowledge, और वो बार बार इंडियंस से कहते थे कि आप लोगों ने अपनी नॉलेज को नेग्लेक्ट कर रखा है, वेस्ट के बारे में आप लोगों को कोई नॉलेज नहीं है, मॉडर्न साइंस वगैरह के बारे में नॉलेज नहीं है, और इसी वजह से हमारी सोसाइटी स्टैग्नेंट हो गई है, एक तरह से थमसी गई है, रुक गई है। तो ये सारी चीज़ें उन्होंने लोगों को बताई थी। He advocated against superstition and caste system. वो बार बार सुपरस्टिशन यानी कि अंधविश्वास के खिलाफ खड़े हुए, जातिवाद के खिलाफ आवाज़ उठाई उन्होंने। ही अपील टू इंडियंस, उन्होंने इंडियंस से रिक्वेस्ट की To inculcate the spirit of liberty, equality and free thinking. उन्होंने बार बार इंडियन से कहा कि अपनी जो संकीर्ण मानसिकता है, संकीर्ण सोच है, उससे बाहर आएं और सबको बराबरी का अधिकार दें, सब बराबर हैं। He was a great humanist. वो बहुत ही बड़े मानवतावादी थे। उनके लिए इंसानियत सबसे ऊपर थी, ह्यूमैनिटी सबसे ज़्यादा थी। And believed in service to mankind is service to God. और वो ये मानते थे कि अगर हम इंसानों की सेवा करेंगे, इंसानियत को पूजेंगे, तो वो भगवान की पूजा करने के बराबर है, भगवान की सेवा करने के बराबर है। इन 1893 में ही participated in World Conference on Religion. हमारी एक वर्ल्ड कॉन्फ्रेंस हुई थी रिलीजन के ऊपर, कहाँ पर हुई थी? शिकागो में हुई थी। तो उन्होंने वहाँ पर बहुत ही ज़ोरदार भाषण दिया था। तो फ्रेंड्स, यहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जाता है, ये भी पूछा जाता है कहाँ पर हुई थी और ये पूछा जाता है कब हुई थी। तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए। आफ्टर his return, जब वो वहाँ से वापस आए, he established Ramakrishna Mission in 1897। उन्होंने रामकृष्ण मिशन की स्थापना की 1897 में। अगेन ये बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाएगा। To keep Indians away from materialist influences of West. जो मटीरियलिस्टिक इन्फ्लुएंस था वेस्ट का, उससे इंडियंस को दूर रखना चाहते थे। देखिए ये आज भी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हम लोग चीज़ों के पीछे भाग रहे हैं और वो भी यही चाहते थे कि हम लोग चीज़ों के पीछे ना भागें, तो ये सारी चीज़ें वो चाहते थे। The mission established, और जो उनका ये मिशन था, इन्होंने किस किस चीज़ों की स्थापना की? स्कूल्स, जिससे कि बच्चों को पढ़ाया जा सके, लाइब्रेरीज, ऑर्फनेजेस, अनाथालय, हॉस्पिटल्स वगैरह। To serve poor and needed, जिससे कि गरीब लोगों को भी मदद मिल सके, उनके बच्चे भी पढ़ सकें। देखिए ये Swami Vivekananda जी की एक कोट है, मैं जूम कर देती हूँ। All power is within you, सारी शक्तियां तुम्हारे अंदर हैं। You can do anything and everything, तुम कुछ भी कर सकते हो। तो फ्रेंड्स ये एक मोटिवेटिंग कोट्स भी है। आप लोग UPSC की तैयारी कर रहे हैं तो सारी शक्तियां आपके अंदर हैं और आप लोग चाहें तो हर चीज़ अचीव कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं Sir SYED AHMED Khan के बारे में। ये भी बहुत ही इम्पोर्टेंट मुस्लिम रिफॉर्मर थे और इनके बारे में क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। तो फ्रेंड्स आप लोग नोट्स बना लीजिए और मेरे साथ साथ लिखते रहिए, आप लोग सभी क्वेश्चंस को आंसर कर पाएंगे इनसे रिलेटेड।
He was born in high class Muslim family. इनका जन्म एक उच्च वर्ग की मुस्लिम फैमिली में हुआ था। His grandfather, और जो इनके दादाजी थे वो मिनिस्टर थे मुगल्स के कोर्ट में, मुगल्स के टाइम पर मिनिस्टर थे। After receiving education in Urdu and English, इनकी जो एजुकेशन हुई थी वो उर्दू और इंग्लिश दोनों में ही हुई थी। He took up a job in judicial department of company's government, और इन्होंने कंपनी की गवर्नमेंट में जुडिशियल डिपार्टमेंट में एक नौकरी पाली। At the time of revolt, जब हमारा 1857 का रिवोल्ट हुआ था, 1857 की क्रांति हुई थी, इनकी पोस्टिंग कहाँ पर थी? बिजनौर में थी। He was posted at Bijnor, और इन्होंने बहुत सारी ब्रिटिश फैमिलीज को बचाया था, क्रांतिकारियों से बचाया था ब्रिटिश फैमिलीज को। आफ्टर रिवोल्ट, 1857 की क्रांति के बाद कंपनी सप्रेस्ड मुस्लिम्स, कंपनी ने मुसलमानों को दबाना शुरू कर दिया। क्यों दबाना शुरू कर दिया? कंपनी को लगा कि जो 1857 की क्रांति है वो मुसलमानों द्वारा किया गया एक षड्यंत्र है। क्यों कंपनी को ऐसा क्यों लगा? क्योंकि भारत में आने से पहले, कंपनी के भारत आने से पहले यहाँ पर मुसलमानों का राज था और कंपनी को लगा कि मुसलमान अपना राज वापस लेना चाहते हैं, इसलिए उन्होंने ये षड्यंत्र किया है। तो Sir Syed Ahmad Khan wrote two books. Syed Ahmad Khan ने दो किताबें लिखी और उन किताबों में ये जस्टिफाई किया कि जो 1857 की क्रांति है वो मुसलमानों द्वारा किया गया कोई भी षड्यंत्र नहीं है, dismissing any conspiracy by Muslims. As far as Syed Ahmad is concerned, अब हम सैयद अहमद जी के बारे में बात कर रहे हैं। His personality could be evaluated from two perspectives. अब उनकी जो पर्सनैलिटी है उसके हमारे दो प्रोस्पेक्टिव्स हैं। पहला कि वो एक मॉडर्निस्ट थे और दूसरा कि वो एक थोड़ा कम्युनलिस्ट थे। अब इन दोनों पर्सनैलिटीज़ को हम देखते हैं। अब हम सबसे पहले मॉडर्निस्ट पर्सनैलिटी की बात कर लेते हैं कि SYED AHMED KHAN मॉडर्निस्ट कैसे थे। Syed Ahmad Khan supported western education. उन्होंने वेस्टर्न एजुकेशन को सपोर्ट किया। He reconciled this western scientific education, और इन्होंने वेस्टर्न साइंटिफिक एजुकेशन को इस्लामिक बिलीफ्स के साथ जोड़ दिया, इस्लामिक बिलीफ्स को वीक नहीं होने दिया। इन 1869 में ही ट्रेवल टू लंदन, और वो लंदन गए। वहाँ से वापस आकर after his return he establish Mohammedan Anglo Oriental College, और इन्होंने मोमडन एंग्लो ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की 1875 में, 1875 में। अगेन ये बहुत ही इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ईयर भी पूछा जाता है। और कहाँ पर की? अलीगढ़ में की। Later transform to Aligarh Muslim University, और बाद में इसका नाम बदलकर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी रख दिया गया 1920 में।
The university represented liberal school of Islamic reform movements. जो हमारी अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी थी, यहाँ पर हमारे इस्लाम के लिबरल आइडियाज़ थे। Syed Ahmad criticise those Muslims. Syed Ahmad Khan ने उन मुसलमानों की निंदा करी who practice social ban on widow remarriage, जिन मुसलमानों ने विधवा पुनर्विवाह को रोक दिया था, विधवा पुनर्विवाह पर रोक लगा दी थी। He appeal to Muslims to follow Quran. इन्होंने बेसिकली कुरान पर फोकस किया क्योंकि कुरान मेन टेक्स्ट है इनके हिसाब से। कुरान में वो शब्द लिखे गए हैं जो अल्लाह ने कहे थे, तो कुरान को फॉलो करें, बाकी किसी चीज़ को फॉलो ना करें। And he considered all other Islamic writings, जो बाकी दूसरी इस्लामिक राइटिंग्स है जैसे हदीस वगैरह हैं, इन्हें सेकेंडरी बताया इन्होंने। Syed Ahmad was a secular leader in his early life. वो बहुत ही सेक्युलर लीडर थे शुरुआत में, लेकिन बाद में क्या हुआ अब हम देखते हैं। His foremost consideration was upliftment of Muslim masses. इनका एक चीज़ पर सबसे ज़्यादा फोकस था कि मुसलमानों का उत्थान हो सके, और इनके हिसाब से मुसलमानों का उत्थान कैसे होगा, उन्हें मॉडर्न एजुकेशन देकर, बाय प्रोवाइडिंग मॉडर्न एजुकेशन। और जब उन्हें मॉडर्न एजुकेशन मिल जाएगी उसके बाद वो जॉब ले लें कंपनी में, और इस वजह से वो ब्रिटिश गवर्नमेंट के लिए बहुत ज़्यादा लॉयल हो गए थे। His attitude change after the formation of Congress. और उनका जो सेक्युलर नेचर था वो कांग्रेस के बनने के बाद बदल गया, क्योंकि कांग्रेस में जो मेंबर्स थे वो आर्य समाज के भी मेंबर्स थे। और मैंने आप लोगों को पहले ही बता दिया है कि आर्य समाज थोड़ा रेडिकल हो गया था, शुद्धि मूवमेंट, काउ प्रोटेक्शन मूवमेंट जैसी चीज़ें लेकर आए थे, तो इस वजह से SYED AHMED KHAN भी थोड़े कम्युनल हो गए थे। British took Syed Ahmad on their side, और इस चीज़ का फ़ायदा ब्रिटिशर्स ने उठाया डिवाइड एंड रूल वाली पॉलिसी के थ्रू। ब्रिटिशर्स ने क्या किया, SYED AHMED KHAN को अपनी साइड कर लिया and try to get benefit from the rift created between the Congress and the Syed Ahmad. और जो सैयद अहमद और कांग्रेस के बीच में जो खाई बन गई थी, रिफ्ट हो गई थी, उसका फ़ायदा उठाना चाहते थे। वही उनकी डिवाइड एंड रूल पॉलिसी कह लो या फिर कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी कह लो, तो ब्रिटिशर्स वही कर रहे थे। अब हम बात कर लेते हैं Annie Besant ji and Theosophical Society के बारे में। ये सोसाइटी बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। ये सोसाइटी इसलिए इम्पॉर्टेंट है क्योंकि पहली बार कोई विदेशी हमारे कल्चर से इन्फ्लुएंस होके, हमारी फिलॉसफी से इन्फ्लुएंस होके हमारी तरफ अट्रैक्ट हुए थे, तो ये इसलिए इम्पॉर्टेंट है और UPSC यहाँ से क्वेश्चन पूछता ही है।
यहाँ पर मैं आप लोगों को थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में सारी फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करा रही हूँ और यहाँ से UPSC ने क्वेश्चन पूछा हुआ है, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ये किसने एस्टेब्लिश की थी? Establish by Helena Blavatsky in 1875। Helena Blavatsky ने 1875 में न्यूयॉर्क में एस्टेब्लिश की थी। बाद में Colonel H.S. Olcott from British Army, Colonel H.S. Olcott ने इसे ज्वाइन कर लिया था। Shifted headquarters from New York to Adyar, और इसके जो हेडक्वार्टर्स हैं वो न्यूयॉर्क से एडियार शिफ्ट कर दिए गए थे 1883 में। अगेन ये ईयर्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और ये लोकेशंस भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। It became influential society, और ये सोसाइटी प्रभावी कब से बनी? जब एनी बेसेंट ने इस सोसाइटी को ज्वाइन कर लिया and became president in 1893 में। तो ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है। थियोसोफिकल सोसाइटी की स्थापना एनी बेसेंट ने नहीं की और यही क्वेश्चन UPSC पूछ चुका है। It was a unique society, मैंने आप लोगों को बता ही दिया है ये सोसाइटी यूनिक क्यों थी, क्योंकि ये फॉरेनर्स द्वारा एस्टैब्लिश की गई थी। Establish by foreigners who were inspired from Hindu religion and culture, जो कि हमारे रिलीजन और कल्चर से इंस्पायर्ड हुए थे। It criticise discrimination, इन्होंने डिस्क्रिमिनेशन यानी कि भेदभाव की निंदा की of any kind based on the race, colour, gender, कि किसी भी तरह का भेदभाव रेस, कलर, कम्युनिटी, जेंडर को लेकर सही नहीं है। The society propagated the concept of equality and democracy. Society ने किस चीज़ पर फोकस किया? इक्वलिटी और डेमोक्रेसी, की भारत को आज़ादी मिलनी चाहिए और यहाँ पर सबको बराबरी का हक मिलना चाहिए। मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता देना चाहती हूँ, ये हमारे अवतारवाद पे और वेदांता की नॉलेज पे, इन सब चीज़ों पे बिलीव करते थे। डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। एनी बेसेंट कहाँ से आई थी? आयरलैंड से आई थी। और उन्होंने अपने आने से पहले ही she organised movement, इन्होंने कई सारे मूवमेंट चलाए supporting right to vote for women, जिससे कि वुमेन भी वोट डाल सकें, right to vote for women. In 1896 में she establish Central Hindu School at Banaras. इन्होंने हिंदू स्कूल की स्थापना की बनारस में। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, आप लोगों को याद रखना है कि ये हिंदू स्कूल है, हिंदू कॉलेज नहीं है। हिंदू स्कूल की स्थापना एनी बेसेंट ने की बनारस में। She was the first women president of Congress. Again बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है, ये पहली महिला प्रेसिडेंट थी कांग्रेस की इन 1917, 1917 में बनी थी, बट बाद में इन्होंने कांग्रेस से रिजाइन दे दिया था।
तो फ्रेंड्स, आज यहीं तक रखते हैं इस लेक्चर को। आगे भी मैं आप लोगों के लिए modern Indian History की और वीडियोस लाती रहूँगी लगातार। मुझे पूरा कोर्स कवर कराना है। अगर आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा, जिससे कि जैसे ही मैं आप लोगों के लिए लेक्चर्स लेकर आऊँ आप लोग सबसे पहले उन लेक्चर्स को देख सकें। अगर आप लोगों को मेरा कंटेंट थोड़ा भी अच्छा लग रहा है, मेरा पढ़ाने का तरीका अच्छा लग रहा है, तो मुझे कमेंट करके बताइए, वीडियो को लाइक कीजिए। मुझे बहुत अच्छा लगेगा कि आप लोगों को मैं अच्छे से समझा पाई हूँ और वो कमेंट्स मुझे मोटिवेट करेंगे कि मैं आप लोगों के लिए और भी अच्छे अच्छे कोर्सेज लेकर आती रहूँ। Thank you so much.